हे एवरीवन, ये इस ड्रामा का लास्ट पार्ट है। इसके पहले वाले पार्ट में हमने देखा था कि जो जिया थी वो लू को बोल कर ये चली जाती है कि नहीं अब उसके लाइफ में नहीं रह सकती है। अगली मॉर्निंग मस्त टुल होकर के जो लू सोया था तो सीधे उसकी नींद खुलती है अपने कमरे में और वो सामने देखता है तियान को। तियान मस्त एकदम रेडी होकर के हाथ में फ्लावर बुके वगैरह लेकर के तैयार था। वो उसे देख कर के शॉक्ड हो जाता है और पूछता है कि तुम मेरे कमरे में क्या कर रहे हो, वो भी इतनी सुबह सुबह। तियान उससे कहता है कैसा लग रहा हूँ मैं, पहले ये तो बताओ। लू उसे ध्यान दे से देखता है तो देखता है कि अरे वो तो जैकेट वगैरह पहन के है। वो उसे कहता है कि इतना सज धज करके इतनी सुबह सुबह क्या कर रहे हो। तियान उसे बताता है कि एक्चुअल में मैं ना आज जिया को प्रपोज़ करने वाला हूँ, बहुत दिनों से मैं सोच रहा हूँ कि उसे अपने मन की बात बता ही देता हूँ। ये सुन कर के लू शॉक्ड हो जाता है, उसे तो कभी नहीं लगा था कि तियान भी जिया पे लाइन मारता है। वो वहाँ पर उसे रोकने के लिए पहले तो जिया की बुराई करने लगता है, अरे यार कहाँ प्रिटी दिखती है, उसके पैर वैर मोटे हैं, काम भी अच्छे से नहीं करती है। तियान कहता है नहीं काम तो बहुत अच्छे से करती है और जैसी भी है मुझे पसंद है ना, मैं उससे प्रपोज़ करूँगा, पता नहीं वो मुझे हाँ बोलेगी या नहीं। मैंने ना एक बहुत अच्छा सा रेस्टोरेंट बुक किया है, उसी में हम लोग जाने वाले हैं। अच्छा ठीक है चलो मैं तुमसे बाद में मिलता हूँ। ये कह के वो उसके कमरे से निकल जाता है और यहाँ पे लो इमेजिन करने लगता है कि किस तरीके से तियान जिया को प्रपोज़ करेगा और वो उसे हाँ कह देगी। अब उसे रोकने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा ना। वो अपना दिमाग लगाता है, दिमाग लगाता है क्या करे क्या करे। तभी उसे अपने ग्रैंडफादर का याद आता है। वो अपने ग्रैंडफादर को कॉल करता है और कहता है कि ग्रैंडफादर मुझे ना आपसे एक फेवर चाहिए। और इधर हम व्यूअर्स क्या देखते हैं कि तियान ने जानबूझ करके लू को ये जेलस फील कराने के लिए और उससे उसकी फीलिंग का एहसास दिलाने के लिए काम किया था। उसने वो झूठ बोला था कि वो जिया को जा रहा है प्रपोज़ करने के लिए। वो तो लू के कमरे के बाहर वेट कर रहा था, उसे पता था कि वो ग्रैंडफादर को ही बोलेगा कुछ कॉल करने के लिए और जस्ट उसके पास ग्रैंडफादर का कॉल आ भी जाता है। रूम में ग्रैंडफादर को कॉल करने के बाद मस्त लू बैठ जाता है। उसे तो लगा ही था कि आज तो तियान जा नहीं पाएगा और सच में थोड़ी देर बाद तियान एक्टिंग करते हुए दौड़ते हुए रूम में आता है और कहता है अरे यार मेरा तो सारा प्लान ही गड़बड़ा गया, ग्रैंडफादर ने कॉल करके मुझे अर्जेंटली काम दे दिया है, ओफो अब मैं जिया के साथ आज तो डेट पर जा ही नहीं पाऊँगा। लू कहता कोई बात नहीं, तो क्या ज़रूरी है, काम पहले है, काम पहले कर लो। वहाँ पर तियान उसे कहता है अरे नहीं यार मैंने ना बड़ा मुश्किल से ये वाला रेस्टोरेंट बुक किया है, मैंने सुना है ना कि यहाँ पे प्रपोज़ करने से ना हाँ मिलने का सक्सेस रेट कहीं ज़्यादा है, इसलिए मैंने बहुत मुश्किल से इसे बुक किया है। अच्छा सुनो ना, मेरे लिए तुम एक काम करो, तुम ना वहाँ पे जिया को लेकर के जाना और मैं काम जल्दी जल्दी कंप्लीट करके आ जाऊँगा। लो वहाँ पर मना नहीं कर पाता है, तियान वहाँ से चले जाता है और उसके जाते ही वो खुश होने लगता है कि चलो उसका प्लान सक्सेसफुल हो गया। आज तियान और जिया दोनों डेट पर नहीं जा पाएंगे। अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि रात हो चुकी है और उसी रेस्टोरेंट में जिया पहुंचती है। जिया को तो इसका कोई आइडिया नहीं था। जब वो वहाँ पर जाती है तो देखती है कि सब कुछ कुछ ज़्यादा ही रोमांटिक तरीके से डेकोरेट किया गया है। अभी तक जिया को यही पता था कि लू ने उसे किसी बिजनेस डील के लिए यहाँ पर बुलाया है, तो वो शांति से जाकर के लू के आने का वेट करती है। वहाँ पर लू आता है और तो वो पूरा रोमांटिक अंदाज में आता है। जिया उसे देख करके कहती है, इतना फॉर्मल तरीके से क्यों आए हो, हम तो बिजनेस डील करने के लिए आए हैं ना। लू को भी नहीं पता था कि तियान ने उसके साथ भी गेम खेला है। उसे लग रहा था कि थोड़ी देर में तियान आने वाला है, बट जब उसे पता चल जाता कि तियान नहीं आने वाला है तो वो इस मौके को क्यों छोड़े। वो सोचता है कि वो जिया को प्रपोज कर ही देता है। तभी वहाँ पर जो वेटर लोग थे वो फ्लावर बुके और केक वगैरह लेकर के आते हैं। फ्लावर बुके लू जिया को देता है और कहता है, हाँ बिजनेस डील करने के लिए तो मैं आया हूँ, क्या तुम मेरे साथ एक ऐसा बिजनेस डील करोगी जो कि फॉरएवर वाला हो, तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी और हाँ तुम पार्टी बी रहोगी, सारा कंट्रोल तुम्हारे हाथ में रहेगा, तुम जैसे चाहो मेरे पर ऑर्डर चला सकती हो, हमारा पहले वाला कॉन्ट्रैक्ट तो ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है। जिया सोचने लग जाती है। लू से कहता है, क्यों तुम्हें मेरी गर्लफ्रेंड नहीं बनना क्या? तो फिर वो आगे बढ़ के उसे kiss कर लेती है। उसका आंसर हाँ था। ये देखते ही लू काफ़ी खुश हो जाता है, सच में ये रेस्टोरेंट तो काफ़ी अच्छा है, प्रपोजल का सक्सेस रेट काफ़ी ज़्यादा है। वो फिर आगे बढ़ता है, वो जिया को kiss बैक करता है। चलो इनकी लव स्टोरी तो यहाँ से शुरू होती है, बट ये ड्रामा यहाँ पर कंप्लीट नहीं हुआ था। अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि जो लू की मॉम होती है ना, वो उसके ग्रैंडफादर को जिया के बारे में बुराई कर रही थी कि अरे वो लड़की सही नहीं है, आप लू और जिया का शादी के लिए हाँ मत बोलिए। वो लोग प्लान बनाते हैं कि अच्छा ठीक है, देखते हैं कि जिया लू के लिए सही है या नहीं। अगले दिन जब जिया ऑफिस जाती है तो उसे पता चलता है कि इतना मेहनत करके जो उन्होंने एक बिजनेस पार्टनर के साथ डील साइन किया था वो लू के साथ डील कैंसिल कर रहा है और इस वजह से लू को बहुत ज़्यादा लॉस होने वाला है। जिया डिसाइड करती है उस बिजनेस पार्टनर से मिलने जाने के लिए। इधर हम लोग देखते हैं कि वो मस्त स्विमिंग पूल में मस्त मस्त बंदियों के साथ अपने मज़े ले रहा होता है। जब जिया वहाँ पर जाती है तो ये देख करके काफ़ी ज़्यादा ऑकवर्ड हो जाती है। वो बैठ करके उसके आने का वेट करती है। वो आता है थोड़ी देर बाद। जिया उसे कहती है कि आखिर लू के साथ तुम बिजनेस डील क्यों कैंसिल कर रहे हो, तुम्हें भी पता है कि तुम्हारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो वो बिजनेसमैन कहता है कि देखो यार, जो है क्लियर है, मैं ना लू के साथ डील सिर्फ तुम्हारी वजह से साइन कर रहा था, तुम्हारे लिए एक ऑफ़र है, अगर तुम लू के यहाँ से सारी अथॉरिटी छोड़ करके इस डील का मेरे लिए काम करो, काम सब कुछ तुम करोगे लेकिन सिर्फ नाम तुम्हारा नहीं होगा, तो फिर मैं सोच सकता हूँ कि हाँ मैं लू के साथ ये दोबारा कॉन्ट्रैक्ट कर सकता हूँ। अब तुम्हारे पास मौका है, या तो तुम लू के बारे में सोचो या तो फिर अपने बारे में सोचो। अब यहाँ पर जिया सोच में पड़ जाती है क्योंकि मेहनत तो सब कुछ उसका रहेगा, उसका नाम नहीं रहेगा। अब क्या किया जाए भाई, वो लू को इस तरीके से लॉस में भी नहीं जाने दे सकती थी।
वो उसके साथ बिताए हुए पहले के मोमेंट याद करती है। उसके लिए सब कुछ सपने की तरह था कि किस तरीके से जहाँ वो इतनी नॉर्मल फैमिली से बिलोंग करती थी और वहीं अचानक से उसका बॉस ही उसका बॉयफ्रेंड बन गया था। ये सब कुछ उसके लिए बिल्कुल सपनों की दुनिया की तरह था। और आज तक लू ने जितना जिया के लिए किया था वो सोचती है कि ये काम तो वो उसके लिए कर ही सकती है। वो उस बिजनेसमैन को कहती है कि ठीक है, मैं इस कॉन्ट्रैक्ट पेपर पर साइन करने के लिए तैयार हूँ और साइन करना स्टार्ट कर देती है। वो बिजनेसमैन उससे कहता है, एक बार फिर सोच लो, तुम्हारा इस पूरे काम में कोई भी नाम नहीं होगा। जिया कहती है, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है, बस लू के साथ तुम ये डील कंप्लीट करो। ये कह के वो उस कॉन्ट्रैक्ट पेपर पे साइन कर देती है। हम व्यूअर्स क्या देखते हैं कि एक्चुअल में यहाँ पर जो लू के ग्रैंडफादर थे वो जिया को परख रहे थे कि वो लू के लिए सही है या नहीं है। वहाँ पर वो अपनी बहू के साथ आते हैं और जिया को कहते हैं, मैंने कहा था ना कि ये लड़की बिल्कुल सही है लू के लिए। उसकी मॉम भी जिया से सॉरी बोलने लगती है कि बेटा मैंने तुम्हें गलत जज किया, मुझे तुम्हारे बारे में ऐसा नहीं सोचना चाहिए था, तुम सही में मेरे बेटे के लिए अच्छी हो। इसका मतलब कि वो लोगों ने बस ये चीज़ जिया को चेक करने के लिए किया था और उसमें वो बिजनेसमैन भी मिला हुआ था। जब ये चीज़ लू को पता चलता है कि बिजनेसमैन से मिलने के लिए गई है जिया, तो वो दौड़ते हुए आता है और वो कॉन्ट्रैक्ट देख करके समझ जाता है कि यहाँ पर क्या चल रहा है। वो गुस्से में कॉन्ट्रैक्ट फेंकता है और कहता है कि जिया ये सब काम नहीं करने वाली है। वो सबके सामने अनाउंस कर देता है कि वो जिया से प्यार करता है और जिया से ही शादी करेगा। ये सुन करके उसके फादर हंसने लगते हैं और उसके पीठ पे धीरे से हाथ मारते हुए कहते हैं कि अबे ढक्कन, हम लोग तो इसीलिए इसे चेक कर रहे थे ना, ये बंदी तुम्हारे लिए बिल्कुल सही है, तुम इससे आराम से शादी कर सकते हो। वो लोग आपस में ही हंसने लगते हैं, इसके जोक को तो कोई समझ ही नहीं पाता। खैर इस ड्रामा की तो एटलीस्ट हैप्पी एंडिंग हुई कम से कम। दोनों एक दूसरे को kiss करते हैं। मुझे ये ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा था। आपको ये ड्रामा कैसा लगा था कमेंट में ज़रूर बताना, और मैं इसी तरीके के और छोटे-छोटे क्यूट क्यूट से ड्रामाज आप लोगों के लिए लाते रहूँगी। अगर आपका आंसर हाँ है तो रेड हार्ट कमेंट ज़रूर करना कमेंट सेक्शन में, मैं सबके कमेंट का रिप्लाई देने का कोशिश करूँगी। तब तक keep watching, take care, bye bye.